रेलवे अब यहाँ पर काफी तरह की एडवैंस वंदे भारत एक्सवेस ट्रेंड बनाने में लगी हुई है और अब तो यहाँ पर ओफिशियल ने भी फाइनली रिवील कर दिया है कि यह जो अपग्रेडेड रेक से इनकी कॉस्ट क्या पढ़ रही है अब भी फिलाल मार्के जैसे कि सभी को पता ही होगा कि जो पहले की दो बंदे भारत थी तो उनकी कॉस्ट थी लगबक 100 करोड, 105 करोड के लगबक बताया ये भी जा रहा था कि जिस तरह से हमारा स्केल बढ़ेगा ये कॉस्ट तो 100 करोड से कम हो जाएगी बट अब यहाँ पर in fact कॉस्ट थोड़ी कि जा रिये, so let me tell you कि previous वंदे भारत से तो ये बहुत ही ज्यादा advance है अगर safety के लिहाँ से देख लो comfort के लिहाँ से सब भी मामलों में इसमें upgradation किया गया है, now ये जो new वंदे भारत है ये use करती है collision avoidance system that means TCAS system to prevent any cases of train signaling और या फिर कोई भी danger आ जाता है crossing के time पर उसको ये of coaches और भी कई तमाम features जैसे की fire detection alarms, fire detection system in rooms and toilets, disaster lights और emergency push button जैसे तमाम सारे इसमें धेरो features मोज़ूद है, इसके अलावा अब सबसे बड़ा change जो हम कह सकते हैं, तो इसके bogey को और भी ज्यादा improve करके इससे design किया गया है, और official ने ये भी बताया कि हमारी जो final train है 99% देशी होग जो हम भार से विदेशों से मंगा रहें, बट 99% ये देशी train है, इसके साथ ही इसमें automatic door sensor operated doors भी लगाए जाएंगे, जो कि पहले से थोड़ advance रहेंगे, from 4 to 6 trains per month और अब शायद ये लोग plan कर रहे हैं कि 10 train every single month ये लोग शायद स्टार्ट भी कर सकते हैं, so देख सकते हो कि scale क इतना तेजी से यहाँ पर बढ़ाय जा रहा है, at present दली खट्रा और दली वरणसी रूट्स पर इन्हें दोड़ा जा रहा है, but hopefully minister का जिस तरह से plan है कि हर जोन में हम वंदे भारत express train को दोड़ाएंगे, और almost हर जोन के important trainway station से हमारी ये world class वंदे भारत पास होगी, but फिर भी comparatively जो Europe और Western countries की train है, उनके comparison में थो almost आदे दाम में हमने ये train बना कर तयार करती है, वो भी world class high standards के साथ, इसके बार में आपकी क्या रहा है, definitely comments में बताईएगा